लोकसभा चुनाव को लेकर सियासी हलचल तेज है। इस बीच सूत्रों के हवाले से बड़ी खबर ये आई है कि दिल्ली में आम आदमी पार्टी और कांग्रेस के बीच सीटों का बंटवारा अलमोस्ट फाइनल स्टेज पर है। खबर है कि आम आदमी पार्टी 4 पर और कांग्रेस 3 सीटों पर चुनाव लड़ेगी। बस चर्चा इस बात पर होनी है कि 7 में से किन 4 सीटों पर आम आदमी पार्टी चुनाव लड़ेगी और किन 3 सीटों पर कांग्रेस के उम्मीदवार मैदान में उतरेंगे। हालांकि इस पर अभी चर्चा नहीं हुई है कि कौन किस सीट से चुनाव लड़ेगा।
पॉजिटिव तो होगा। देखिए, दो मीटिंगें हो चुकी हैं और अब ये हम लोगों को नहीं मालूम है कि क्या चर्चा हुई है, कितनी सीटों पर होगी, क्या होगी। मैं तो बार-बार इसको कह रहा हूं कि इसको जितनी जल्दी हो सके तय करें। अगर अलायंस होना है तो अलायंस कितनी सीटों पर होना है और कौन सी सीटों पर होना है, क्योंकि उसके बाद फिर जो जमीन पर सामंजस्य बिठाना होगा, आम आदमी पार्टी हमारे बीच में, हम लोगों को किन मुद्दों पर लड़ना होगा, इस पर तैयारी हम लोग शुरू कर दें।
इसके अलावा सूत्रों के हवाले से खबर है कि पंजाब में आप और कांग्रेस दोनों सहमत हैं कि लोकसभा चुनाव के लिए कोई गठबंधन नहीं होगा और दोनों पार्टियां सभी सीट पर अपने-अपने उम्मीदवार उतारेंगी। हालांकि इंडिया गठबंधन की तरफ से आधिकारिक रूप से इसका ऐलान नहीं किया गया है। पंजाब में लोकसभा की कुल 13 सीटें हैं। इसका मतलब ये हुआ कि कांग्रेस भी सभी 13 सीटों पर अपने उम्मीदवार उतारेगी और आम आदमी पार्टी भी सभी 13 सीटों पर चुनाव लड़ेगी। पंजाब में पिछले काफी वक्त से वैसे भी दोनों पार्टियों के बीच कुछ न कुछ अनबन चल रही थी, इसलिए हो सकता है इस तरह का फैसला लिया जा रहा हो। आम आदमी पार्टी दिल्ली, पंजाब के अलावा गुजरात, हरियाणा और गोवा में भी लोकसभा चुनाव लड़ने की तैयारी कर रही है। इन राज्यों को लेकर अभी दोनों दलों के बीच बातचीत जारी है। कहा जा रहा है कि कांग्रेस अगले 3 दिनों में अपना रुख साफ कर सकती है। सूत्रों के हवाले से खबर है कि आम आदमी पार्टी हरियाणा की 10 लोकसभा सीटों में से 3 सीटें चाहती है। ऐसे में यहाँ कांग्रेस के लिए 7 सीटें होंगी। वहीं आपने गुजरात की 26 सीटों में से 1 सीट मांगी है। आम आदमी पार्टी गोवा की 2 लोकसभा सीटों में से 1 सीट चाहती है।
इस बात की बड़ी प्रसन्नता है कि जो केमिस्ट्री हम ढूंढ रहे थे वो केमिस्ट्री हम लोगों को बहुत अच्छी तरह हमारी बातचीत में और जो पूरा समय हमने आज शाम को दिया है उसमें वो केमिस्ट्री हमको दिखी, मिली और उस केमिस्ट्री का हम सब पर बहुत अच्छा प्रभाव पड़ा है। हम लोग बहुत, हम लोग बहुत अच्छी तरह से अग्रसर हैं, आगे बढ़ रहे हैं और हम लोग सभी संतुष्ट हैं जो हम आपस में बातचीत करके जिस, जिस निर्णय की तरफ बढ़ रहे हैं उसकी तरफ बढ़ने में बड़ा उत्साह है। हम बहुत कामयाबी से उस, उस ओर बढ़ रहे हैं और बहुत जल्द, बहुत जल्द हमें उम्मीद है कि हम एक अंतिम निर्णय पर पहुंचकर अपने नेतागण के सामने रखकर और वो आप तक फिर हम ला सकेंगे।
खबर है कि आम आदमी पार्टी के संयोजक Arvind Kejriwal 18, 19 और 20 जनवरी को गोवा में रहेंगे। कहा जा रहा है कि ये दौरा लोकसभा चुनाव को लेकर है, जहां वो आप कार्यकर्ताओं के साथ संवाद करेंगे। कुल मिलाकर देखें तो कुछ ही दिनों में ये साफ हो जाएगा कि किस राज्य में कौन कितनी सीटों पर चुनाव लड़ेगा, क्योंकि लोकसभा चुनाव ज्यादा दूर नहीं है, इसलिए इंडिया गठबंधन को वक्त रहते सीटों का बंटवारा कर लेना चाहिए। न्यूज़ तक ब्यूरो।